नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JBT 721 post code है, उसमें जो B.Ed वाले हैं उनको जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रही है उसको अटेंड करना चाहिए या नहीं अटेंड करना चाहिए, या किस तरह से ये प्रोसीजर रहेगा, जेबीटी वाले इस रिक्रूटमेंट में B.Ed वालों का क्या होने वाला है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस राइजेज हो रहे हैं, क्या उनको सी टेट चलेगा या नहीं चलेगा, क्या उनको जेबीटी टेट ही ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो के एंड तक बने रहें और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अटेंड करें या ना करें। तो पहले मैं कुछ एक जो नोटिफिकेशंस हैं उनके बारे में बात कर लेता हूं, क्योंकि जो भी चैनल पे कुछ एक कमेंट आ रहे हैं कि जो सी टेट वाले हैं वो एलिजिबल होंगे या टेट कौन सा चाहिए, B.Ed टेट चलेगा कि नहीं चलेगा, टीजीटी टेट चलेगा कि नहीं चलेगा, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं इस वीडियो में दूंगा। तो पहले हम बात कर लेते हैं एक नोटिफिकेशन जो गवर्नमेंट की तरफ से डाली गई थी, sorry director of elementary education की तरफ से डाली गई थी, जो कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को थी, जिसमें कि उन्होंने बोला था कि B.Ed का रिजल्ट जो है, सॉरी जेबीटी का रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाए और B.Ed candidates की जो एलिजिबिलिटी है उसको भी एक्सेप्ट किया जाए, B.Ed वाले भी उसमें एलिजिबल माने गए थे। फिर उसको दो तीन घंटे बाद उसको विड्रॉ कर लिया गया था नोटिफिकेशन को, और उस, उसके दो तीन दिन बाद एक नोटिफिकेशन और डाली गई थी government of Himachal Pradesh department of elementary education, जो कि थी कहाँ से, person, personal secretary of government Himachal Pradesh की तरफ से थी और डायरेक्टर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन को थी। तो आप देख सकते हैं छब्बीस मई को ये नोटिफिकेशन डाली गई थी। अब मैं इसमें आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो भी मेरे चैनल पे नोटिफि जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाती है वो सारी ही ऑफिशियल नोटिफिकेशंस के थ्रू ही प्रोवाइड करवाई जाती है। कोई भी र्यूमर या गलत मैसेज कन्वे नहीं किया जाता, क्योंकि व्यूज़ से मुझे लेना देना नहीं है। मेरी जो यूट्यूब चैनल का पर्पस है वो जस्ट आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना है या किसी candidates को जो डाउट्स हैं उनके डाउट्स क्लियर करना है ताकि उनकी हेल्प कर सकूं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन उनकी तरफ से डाली गई थी regarding declaration of result of JBT, और इसमें इन्होंने सारा मेंशन किया हुआ था कि जो एनसीटी रूल के अकॉर्डिंग जो दो हज़ार दस को नोटिफिकेशन हुई है या अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह को नोटिफिकेशन हुई हैं, उनमें जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन की गई थी जिसमें R&P rule में मेंशन है कि जो टीचर एलिजिबिलिटी टेट है conducted by appropriate government in accordance with guideline framed by NCT for the purpose. तो उसके लिए जो स्टेट गवर्नमेंट्स जो भी गवर्नमेंट्स हैं पर्टिकुलर टेस्ट जो है कंडक्ट करती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने नेक्स्ट मेंशन किया है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो एड दो हज़ार अठारह को हुई थी जेबीटी के लिए उन्नीस बारह दो हज़ार अठारह को पोस्ट कोड 721 के लिए, उसमें ये सेकंड जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सेकंड ऑप्शन था, उसमें pass in teacher eligibility TET for TET for class one to fifth to be conducted by an authority designated by the HP state government. तो ये चीज़ थी और ये चीज़ आप देख सकते हो, अगर आप R&P rule निकालते हो, आप उस नोटिफिकेशन को निकालते हो, वहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी होती हैं, तो वहाँ पे उन्होंने मेंशन किया था, एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी हुई थी और ये सेकंड जो था एलिजिबिलिटी में ये दिया हुआ था टेट चाहिए, ठीक है। और ये चीज़ मैंने अपने उसमें भी डाली हुई है चैनल पे, आप देख सकते हो वहाँ पे जेबीटी के R&P rule दिए हुए हैं, तो उसमें आप देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ पे भी आप एक बार देख सकते हो। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं, therefore in the view of NCT notification dated तेईस आठ दो हज़ार दस एंड अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह, candidate who have passed TET for class one to fifth that is JBT TET, Himachal में उसी को उसको जेबीटी टेट बोलते हैं जो क्लास वन टू फिफ्थ होता है। तो जेबीटी टेट जरूरी है जेबीटी रिक्रूटमेंट के लिए, तो ये बोलना है एनसीटी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। And candidates who have passed C TET for class one to fifth are eligible for the post of JBT post code 721। तो यहाँ पे इन्होंने स्पेशली मेंशन किया हुआ है कि हो सकता है ये वन टाइम रिलैक्सेशन हो या फर्दर कंटिन्यू रखा जाए इसको, वो मुझे नहीं पता है, बट इस नोटिफिकेशन में ये क्लियर हो रहा है कि जो एनसीटी की नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग जो एचपी हिमाचल प्रदेश में जेबीटी टेट कंडक्ट किया जाता है क्लास वन टू फिफ्थ के लिए, जहाँ तो आपके पास वो होना चाहिए, the candidate who have passed C TET for class one to fifth are eligible for the post of JBT post code 721। Means कि जो पोस्ट कोड 721 कंडक्ट करवाया जा रहा है उसमें अगर candidates ने B.Ed वालों ने C TET one to fifth clear किया हुआ है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे मैंने अपने पूरे जो भी मेरे से क्वेश्चंस आ रहे थे कि कौन सा टेट है, B.Ed वाले जाएं या ना जाएं, उनको कौन सा टेट चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा। यहाँ पे दो चीज़ें क्लियर हो रही हैं, जहाँ तो आपके पास जेबीटी टेट होना चाहिए, ठीक है, जेबीटी टेट जो कि जेबीटी वाले ही कर सकते हैं क्लियर, ठीक है। एक चीज़ तो यहाँ से ये क्लियर है, B.Ed वाले जेबीटी टेट नहीं दे सकते हैं क्योंकि उसको जेबीटी ही चाहिए होती है। बट अभी जो टेट कंडक्ट हो रहा है उसमें एज इट इज़ ऐसा मेंशन नहीं है जो जून में होने वाला है 2022 में, उसमें एज इट इज़ कोई भी मेंशन नहीं किया गया है कि जेबीटी टेट को B.Ed वाले दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। बट अब जैसे ही नेक्स्ट कोर्ट का डिसीजन आएगा उसमें जो क्लियरिफिकेशन होगी उसके अकॉर्डिंग चला जाएगा, ठीक है। तो दूसरी चीज़ उन्होंने, जहाँ तो आपके पास जेबीटी टेट होना चाहिए जो कि जेबीटी वाले दे सकते थे, और B.Ed वालों के लिए इन्होंने एक रिलैक्सेशन दी थी कि जहाँ आपके पास सी टेट होना चाहिए और वो भी paper one, that is one to fifth class. तो वन टू फिफ्थ क्लास का अगर आपके पास पेपर वन क्लियर है सी टेट का, तो आप इसके लिए एलिजिबल है, चाहे आप B.Ed हैं, ठीक है। तो I think यहाँ पे ये क्लियर हो चुका है कि B.Ed वाले भी एलिजिबल हैं, बट आपका जो सी टेट होना चाहिए वन टू फिफ्थ वाला। और दूसरी चीज़, एक क्वेश्चन और आ रहा है यहाँ पे कि B.Ed वाले काउंसलिंग अटेंड करें या ना करें। तो एक चीज़ तो सरकार ने ये यहाँ पे अपने बेसिस पे क्लैरिफाई कर दी है, बट उसके बाद भी कोर्ट केस का हवाला दिया गया है कि कोर्ट केस इस काउंसलिंग को अटेंड करने के बाद रिजल्ट को या अपॉइंटमेंट को पेंडिंग रखा जा सकता है, कोर्ट के डिसीजन का वेट किया जा सकता है, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट्स मेरे से पूछ रहे हैं, मैं आई थिंक उनको यही सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अटेंड कर लें, क्योंकि अगर आप जॉब की सर्च में हैं तो आई डोंट थिंक कि जॉब मिलना इतना ईजी नहीं है। तो अगर आप यहाँ पे इतने पैसे खर्च चुके हो तो एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अटेंड करने में आपका कुछ नहीं जाने वाला। आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को अटेंड करके आएँ, आपको वहाँ पे एक तो पता चल जाएगा। दूसरी चीज़, आपका जो भी रिव्यू रहेगा इस कमेंट सेक्शन में जरूर करें जो भी अटेंड करके आ रहे हैं कि आपको क्या बोला गया, आप बीएड थे या जेबीटी थे और क्या डॉक्यूमेंट मांगे गए थे, ठीक है। और दूसरी चीज़, अगर आप कोर्ट केस के बाद कोर्ट का डिसीजन आता है तो उसमें अगर बीएड वालों को वन टाइम रिलैक्सेशन के थ्रू अगर अलाउ कर दिया जाता है कि रिक्रूटमेंट में जो R&P rules थे उस टाइम पे क्लियरिफाई नहीं थे कि बीएड वाले कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या जो भी उसमें प्रॉपर क्लियरिफिकेशन नहीं थी, ठीक है। तो उस वजह से अगर मान लो वन टाइम रिलैक्स किया भी जाए कि बीएड वाले भी अगर जे टीजीटी टेट है उनका तब भी एलिजिबल है, या बट एवर जो भी ऐसा होने नहीं वाला है, अगर ऐसी कुछ हो भी जाता है तो आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा अगर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अटेंड की हुई है, क्योंकि आपको पहले ही पता है कि इसमें वन इज़ टू फाइव की रेशो में कैंडिडेट्स बुलाए गए हैं, तो ऑब्वियसली ज़्यादा कैंडिडेट्स बुलाए गए हैं, तो इसका मेन पर्पस यही है कि बीएड वाले उन्होंने बाद में जो एलिजिबल नहीं होंगे उनको निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये पूरे इस प्रोसेस का जो मैंने आपको बता दिया है कि जेबीटी रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है। तो एक चीज़ तो यहाँ पे ये कंफर्म हो रही है कि आपको जेबीटी टेट होना चाहिए जो कि जेबीटी वाले देते हैं, और दूसरी आपका सी टेट होना चाहिए वन टू फिफ्थ अगर आप बीएड वाले हैं, ठीक है। और तीसरी चीज़, अगर फिर भी आपको कॉल आई, आपके पास सी टेट नहीं है और जेबीटी टेट नहीं है, तो आप एक चीज़ डिसाइड कर लें, क्योंकि आई थिंक अगर आपने बीएड कर रखी है तो आपका भी एक माइंड सेटअप है, ठीक है। तो किसी की बातों में आने से या मेरे बोलने पे आप कुछ करने वाले हो तो ऐसा तो कुछ होने नहीं वाला, आप दो चार दस जगह कंफर्म करने वाले हो। बट मेरे अकॉर्डिंग अगर आप अटेंड करके आते हो तो आई डोंट थिंक कि आपका इतना वेस्टेज होने वाला है। तो आप अटेंड करके आएँ, आपको एक तो अगर कोर्ट केस में आपके फेवर में डिसीजन आता है तब भी आपको बेनिफिट हो जाएगा, और दूसरा अगर नहीं होता है तो अब आप ये सोच के कर सकते हो कि यहाँ इतना स्ट्रगल कर रहे हैं जॉब के लिए, तो वहाँ पे वन टाइम मोर आप एक बार और अटेंड करके आगे हमीरपुर में, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो जो कि आपके डॉट्स के रिगार्डिंग था। फिर भी किसी को कोई डॉट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है, आपको पूरी हेल्प प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो ये था आज का वीडियो। इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दे ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.